City TV 24 news channel स्वतंत्र मीडिया परिषद की तरफ से होली की ढेरों शुभकामनाएं और बहुत बहुत बधाई। पुरानी रंजिश के कारण दो पक्षों के बीच गोलाबारी। शेखपुरा जिला हथियामा ओपी अंतर्गत धर्मपुर गांव में कई सालों से आपसी विवाद के कारण बीती रात होली के दिन दो पक्ष के बीच गोली मारी, लाठी डंडे से मारपीट की सूचना मिली। इस गोलीबारी कांड में महिला 40 वर्षीय किरण देवी, 45 वर्षीय सुरेंद्र यादव समेत दो लोग बुरी तरह घायल हो गए। घायलों को शेखपुरा जिला के सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां चिकित्सकों के द्वारा प्राथमिक उपचार करने के बाद बेहतर इलाज के लिए पावापुरी रेफर कर दिया गया है। हथियामा ओपी प्रभारी भगवान प्रसाद और शेखपुरा आदर्श थाना प्रभारी विनोद राम ने घटना की सूचना मिलने के बाद अविलंब करते हुए घटनास्थल धर्मपुर पहुंचकर स्थिति का जायजा लिया गया। बिगड़ते हालात को काबू में किया। वहीं दोनों पक्ष पुलिस को देखकर एक दो ग्यारह हो गए। हथियामा ओपी प्रभारी भगवान प्रसाद और शेखपुरा आदर्श थाना प्रभारी अवर निरीक्षक विनोद राम ने दोनों पक्ष को बुलाकर धर्मपुर गांव में समझाया गया। बीती रात पुलिस ने समझा बुझाकर वापस गए। पुलिस वापस लौटने के वक्त स्थिति नियंत्रण में थी, लेकिन गुरुवार की दोपहर फिर से दोनों पक्ष आपस में भिड़ गए। घटना की सूचना मिलने के बाद दोबारा हथियामा ओपी से police sub inspector Devendra Kumar के नेतृत्व में दल बल के साथ धर्मपुर गांव पहुंचे, लेकिन तब तक सभी लोग गांव छोड़कर एक दो ग्यारह रफू चक्कर हो चुके थे। फिलहाल अभी तक किसी की गिरफ्तारी की सूचना नहीं मिली। पुलिस गिरफ्तारी के लिए लगातार छापेमारी कर रही है। संतोष कुमार अंजना स्टेट हेड की खास।